Hi, my name is Rothar, Rothar Jealous is my name. तो CSAB counselling की बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि देखो यार जो कैटेगरी है कन्वर्ट जो हो जाती है, मान लीजिए अगर आपके पास एक सर्टिफिकेट नहीं है या वैलिड नहीं है, आपने सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड किया हुआ है या एक्स वाई जेड किस कैटेगरी से कौन सी चेंज होकर आपको मिलेगी, right. So from benefit beneficiary to non beneficiary in CSAB, जिसका आप बेनिफिट ले रहे होते हो। जैसे कि मान लीजिए असाइन आपको हुआ जनरल पीडब्ल्यूडी, आप हैंडीकेप्ड हो, जनरल कैटेगरी के हो, और अगर इनवैलिड आ रहा है आपका पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट, मान लीजिए, क्योंकि वहां पर क्या होता है कि थर्टी परसेंट इतना होना चाहिए, वो एक एक क्राइटेरिया है ना पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट का। ऐसा थोड़ी ना चाहिए कि उंगली छिल गई आप हैंडीकेप्ड बन गए, उंगली हर किसी कट गई। एक कहीं ना कहीं उन्होंने पैरामीटर्स कर रखा है कि हैंडीकेप्ड हम उसको मानेंगे जिसका इतने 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 परसेंट होगा, राइट। सो जनरल में अगर आप क्लियर देख सकते हो इनवैलिड पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट, राइट, क्या इनवैलिड पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट अगर आपका होता है तो जनरल में कन्वर्ट हो जाएगा। जनरल ईडब्ल्यूएस है तो इनवैलिड ईडब्ल्यूएस अगर होगा आपका सर्टिफिकेट तो वो जनरल में हो जाएगा। जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी, अगर आपका ईडब्ल्यूएस और पीडब्ल्यूडी दोनों यहां पर इनवैलिड है तो आप जनरल में हो जाओगे, या ईडब्ल्यूडी आपका इनवैलिड है तो आप जनरल पीडब्ल्यूडी में हो जाओगे, राइट। यहां पर सीधी सी बात है कि बिल्कुल यहां क्लियर दिया गया है कि अगर आप पीडब्ल्यूडी इनवैलिड है तो जनरल ईडब्ल्यूएस, और अगर ईडब्ल्यूडी ईडब्ल्यूएस इनवैलिड है, जो भी सर्टिफिकेट इनवैलिड है वो हट जाएगा और दूसरा ये बचेगा। सीधी सी बात है। इसी में देखिए आप इसी तरह से हो रहा है, अगर मान लीजिए ये इनवैलिड है तो सिर्फ ये बचा, राइट। अब general EWD P you know EWS PWD दोनों ही इनवैलिड है तो जाहिर सी बात है इसको आप काट दो, यहां पर आपकी सीट इस पे आपको मिलेगी जनरल पे। अब अगर यही चीज ओबीसी के साथ होगा, ओबीसी एनसीएल में पीडब्ल्यूडी नहीं है, इसको काट दीजिए, ये देखिए ओबीसी एनसीएल होगा, invalid PWD certificate but valid OBC NCL certificate, right. इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे यहां पर मान लीजिए तुम्हारा ओबीसी का इनवैलिड है, राइट, तो यहां पर क्या हो जाएगा, पीडब्ल्यूडी जनरल पीडब्ल्यूडी हो जाएगा, क्योंकि फिर तुम्हें ओबीसी नहीं मान रहे हैं, वो क्या मान रहे हैं, जनरल मान रहे हैं। इसी तरीके से अगर हम यहां देखेंगे कि ओबीसी एनसीएल पीडब्ल्यूडी, ओबीसी वाला और पीडब्ल्यूडी दोनों इनवैलिड है तो आप जनरल में चले जाओगे। एससी के साथ भी यही होगा, पीडब्ल्यूडी नहीं है, राइट, सो सिर्फ सिंपल एससी वाले रह जाओगे। और अगर आपका यहां पर एससी का वैलिड नहीं है तो यहां पीडब्ल्यूडी तो माना जाएगा, क्योंकि पीडब्ल्यूडी तो है, हैंडीकैप तो आप हो, लेकिन वो भाई साहब कहेंगे कि एससी का सर्टिफिकेट यहां पर डाउटफुल है, नहीं है वैलिड आपका एक का, अब आप जनरल पीडब्ल्यूडी में आपको मिलेगा। इसी तरीके से यहां पर दोनों ही नहीं होंगे तो जनरल में हो जाएगा। एसटी के साथ भी इसी तरीके से चक्कर है, राइट। अब अगर एससी और पीडब्ल्यूडी दोनों ही नहीं है तो आप जनरल में जाओगे। ओबीसी एनसीएल अगर आपके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं हो रहा तो जनरल में जाओगे, एससी का नहीं है तो जनरल में जाओगे, एसटी का नहीं है तो भी आप जनरल में जाओगे। तो इस तरीके से कैटेगरी चेंज हो जाती है। और अगर आपको कोई सीट मिल रही होती है, मान लीजिए किसी कॉलेजेस में दस सीटें हैं, उसमें से दो सीटें ईडब्ल्यूएस की है, कोई भी बंदा ईडब्ल्यूएस वाला नहीं वहां आ रहा है तो वो फिर वो कन्वर्ट हो जाएगी, जाहिर सी बात है, राइट, दूसरी किसी ब्रांच में। और अगर यहां पर ईडब्ल्यूएस की टोटल दस सीटें और यहां पर तीन लोगों ने अप्लाई कर दिया उस कॉलेज में, तीन लोगों ने, राइट, लेकिन लेकिन फिर से सुन लो, दस सीटें दस जनरल की हैं, या मान लीजिए दो ईडब्ल्यूएस की थी, आठ जनरल की थी, तो यहां पर जनरल का एक लाख बीस हजार कट ऑफ गया है और ईडब्ल्यूएस का सिर्फ एक लाख गया है। तो आपको अगर ईडब्ल्यूएस वाले भले ही क्यों ना हो और तुम्हारी रैंक एक लाख अट्ठारह हजार है तो भी तुम्हें मिल जाएगा, जनरल से मिलेगा लेकिन मिल जाएगा। इस तरीके से ये सारी प्रोसेस होती है, राइट। सो आपको समझना होगा कि एससी वाले को जनरल से भी सीट मिल सकती है और एससी से भी मिल सकती है। अगेन यहीं पर ये सारी चीजें हम बताते रहेंगे, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए। Thank you very much, thank.